स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Employability skills 2nd year सभी ट्रेड के लिए आज Part - 2 करेंगे हम लोग। इससे पहले Part - 1 कर चुके हैं। एक्चुअल में तो हम आपको पूरे 11 पार्ट करवा चुके हैं इसके, एंड 11 पार्ट में आपके पूरे 400 जो 18 क्वेश्चन हैं उनको हम कर चुके हैं। आप चाहें तो प्लेलिस्ट में लिंक है, वहाँ से जाके देख, सॉरी डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहाँ से देख सकते हैं। बट वो क्वेश्चन सिर्फ इंग्लिश में थे एंड हमने आपको उसको इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में अच्छे से समझाया भी था। बट फिर भी बहुत सारे कैंडिडेट्स की डिमांड थी क्वेश्चन को सर हिंदी इंग्लिश दोनों में लाया जाए, तो सभी पार्ट को हमने हिंदी इंग्लिश में कन्वर्ट किया एंड आपके लिए एक एक पार्ट करके हम आपके एग्जामिनेशन तक करवा देंगे इसको कंप्लीट। तो यहाँ पे Part - 2 करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिएगा एंड साथ में वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है आपको तो प्लीज़ लाइक बटन दबा दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही वीडियो आगे यूट्यूब पे ट्रेंड करती है। यहाँ पे 25 क्वेश्चन तक हम लोग Part - 1 में कर चुके थे। आज Part - 2 में हम लोग 26 से लेके 50 तक के क्वेश्चंस करेंगे। इसके बाद आपको डेली बेसिस पे 2 पार्ट मिलेंगे, तो आपका टोटल जो 20 पार्ट है वो जल्दी हम कंप्लीट करवा देंगे। क्वेश्चन नंबर 26 है यहाँ पे, we may have to introduce colleagues, peers and superiors in context. हमें, ठीक है, संदर्भ में सहकर्मियों, साथियों और वरिष्ठों का परिचय देना पड़ सकता है। तो हम किस में देंगे? सेल्फ इंट्रोडक्शन इन आत्म परिचय में, इनफॉर्मल अनौपचारिक, फॉर्मल औपचारिक या ऑफिशियल। तो हमेशा हम जो कलीग्स होंगे, पीयर्स एंड सुपरवाइजर, उनका हम हमेशा फॉर्मल कॉन्टेक्स्ट में जो है परिचय देंगे, ठीक है। अगला 27 नंबर क्वेश्चन है, a quick self introduction is called. एक त्वरित स्वपरिचय को कहते हैं। Elevation pitch, elevator pitch, elevator tone यानी लिफ्ट टोन, एलिवेटर पिच या एलिवेशन टोन। तो यहाँ पे इसे हम कहते हैं elevator pitch. Quick self introduction means जैसे 30 सेकंड के अप्रॉक्स में आप अपना पूरा कंप्लीट इंट्रोडक्शन बता दें, उसी को कहते हैं एलिवेटर पिच या, ठीक है, क्विक सेल्फ इंट्रोडक्शन। अगला क्वेश्चन है 28, when you attend a friend's wedding with your father you may have to introduce your father to your friend and your friend to your father. What kind of situation is it. जब आप अपने पिता के साथ किसी मित्र की शादी में शामिल होते हैं तो आपको अपने पिता को अपने मित्र से और अपने मित्र को अपने पिता से मिलवाना पड़ सकता है। यह किस तरह की स्थिति है? तो जब भी आप अपने मित्र को अपने पापा से या पापा को मित्र से मिलवाएंगे तो ये एक इनफॉर्मल सिचुएशन होती है। क्या होती है? अनौपचारिक सिचुएशन होती है। आप ऐसे भी कह सकते हैं, हे पापा मीट माय फ्रेंड राहुल या जो भी है, इस टाइप का आप बोल सकते हैं। वहाँ आप ये नहीं कहेंगे कि ये हमारे मित्र राहुल हैं, या एकदम फॉर्मल तरीके से आप नहीं कहेंगे जिस तरह से आप कंपनियों में अपने बॉस या सुपरवाइजर से मिलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 29, as a customer sales executive in an electrical appliances showroom your greetings and introduction of your instructor to your supervisor shall be. एक विद्युत उपकरण शोरूम में ग्राहक बिक्री कार्यकारी के रूप में आपके सुपरवाइजर का आपको आपका अभिवादन और आपके जो प्रशिक्षक या ट्रेनर हैं, सुपर इंस्ट्रक्टर हैं, उनको परिचय आप कैसे कराएंगे? डिस्क्रिप्टिव यानी वर्णनात्मक, फॉर्मल यानी औपचारिक, इनफॉर्मल यानी अनौपचारिक या एलिवेटर टोन। तो वो आप कराएंगे फॉर्मल तरीके से, ठीक है, औपचारिक तरीके से आप करवाएंगे।
यहाँ पे एग्जांपल यही, आप किसी एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस शोरूम में काम करते हैं, वहाँ पे आपके जो इंस्ट्रक्टर हैं वो आ जाते हैं ITI के, ठीक है। तो आप अपने सुपरवाइजर से उन्हें किस तरह मिलवाएंगे, तो आप फॉर्मल तरीके से मिलवाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 30 है, space are persons with very good behaviour, achievements and lead as an example. बहुत अच्छे व्यवहार और उपलब्धियों और उदाहरण के तौर पर नेतृत्व करने वाले व्यक्ति हैं। कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव्स यानी ग्राहक सेवा अधिकारी, सेल्स यानी बिक्री पर्यवेक्षक, ITI के इंस्ट्रक्टर्स या रोल मॉडल्स। तो जो रोल मॉडल्स होते हैं वो बहुत अच्छे बिहेवियर, अचीवमेंट और as a example, as a उदाहरण के तौर पर लीड करने वाले व्यक्ति होते हैं। अगला क्वेश्चन है 31, role models space people to follow them. Role model जो हैं, लोग उनका अनुसरण करें, उसके लिए वो क्या करते हैं, लोगों को एलिवेट यानी तरक्की करते हैं, इंस्ट्रक्ट हिदायत देते हैं, इंस्पायर प्रेरित करना या नन। तो role models inspire people to follow them. Role model जो हैं वो अपनी एक्टिविटी, अपने काम से, अपने बिहेवियर से लोगों को इंस्पायर करते हैं उन्हें फॉलो करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, role models inspire people to follow them though they have space and have met space. यहाँ देखिए क्या है, रोल मॉडल लोगों को उनका अनुसरण करने के लिए प्रेरित करते हैं, हालांकि उनके पास भी कुछ हैं, ठीक। अब यहाँ स्पेस में बताना क्या है, और मिली हैं उनको भी लाइफ में क्या मिली हैं, तो एलिवेशन या फेल्योर यानी ऊंचाई और विफलताएं, स्ट्रेंथ एंड फेल्योर ताकत असफलता, वीकनेसेस एंड फेल्योर कमजोरियों और असफलताओं, या एलिवेशन एंड सक्सेस ऊंचाई और सफलता। तो उनके पास भी क्या है, उनके पास भी वीकनेस हैं एंड उन्हें भी लाइफ में फेल्योर्स मिले हैं, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा role models inspire people to follow them though they have weaknesses यानी कमजोरियां उनमें भी हैं, एंड हैव मेट फेल्योर्स और वो भी असफलता से मिले हैं, उसके बाद वो सक्सेस हुए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 33, human beings are space by nature, it is the cultivation of habits that makes one a better person. मनुष्य स्वभाव से क्या है, होते हैं, यह स्पेस आदतों की एक कल्टीवेशन आप, ठीक है, है यानी डेवलपमेंट है जो एक बेहतर इंसान बनाती है। तो मनुष्य क्या है, बाय नेचर मनुष्य जो है क्या है, इम्परफेक्ट है, अपूर्ण है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो गया, human beings are imperfect by nature, it is the cultivation of good habits, ठीक है, क्या, good habits that makes one a better person. एक ये तो आपका कल्टीवेशन है, डेवलपमेंट है अच्छी अच्छी आदतों का जो आपको एक अच्छा इंसान बना देता है। अदरवाइज तो ह्यूमन बीइंग क्या है, बाय नेचर इम्परफेक्ट है, अपूर्ण है, उसमें बहुत सारी कमियां हैं। अगला क्वेश्चन है, the set of imperfections in a person is called. किसी व्यक्ति में अपूर्णताओं के समुच्चय को कहते हैं। इम्परफेक्शंस क्या है, सेट है, पूरा इम्परफेक्शंस के एक सेट है किसी पर्सन में, तो उन्हें हम कहते हैं उसकी वीकनेसेस यानी कमजोरियां। जो भी आपकी अपूर्णताएं हैं वो आपकी क्या होती हैं, कमजोरियां होती हैं, वीकनेसेस होती हैं।
अगला क्वेश्चन है, strength of role models get space while weaknesses get. अब जो रोल मॉडल होते हैं जनरली उनकी जो स्ट्रेंथ होती है उसे हम नोटिस करते हैं, जो वीकनेसेस होती हैं उसे हम क्या करते हैं, अननोटिस कर देते हैं, उन्हें हम इग्नोर कर देते हैं। चाहे जिसको भी आप रोल मॉडल मानते होंगे उनके अंदर अच्छाइयों के साथ साथ बहुत सारी कमियां भी होती हैं, बट कमियों को उनकी नोटिस नहीं किया जाता उतना। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, strength of role models get noticed and while weaknesses get unnoticed. तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option A. Question number 36 है, while we are at home or with friends we use space verbal communication. जब हम घर पर होते हैं या दोस्तों के साथ होते हैं तो हम मौखिक संचार का उपयोग करते हैं। इन्फ्लुएंस यानी प्रभाव डालना, इनफॉर्मल अनौपचारिक, फॉर्मल औपचारिक या नन। तो हम जब फ्रेंड्स के साथ होते हैं तो हम हमेशा इनफॉर्मल जो वर्बल कम्युनिकेशंस हैं उसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, ऑफिस में, दफ्तर में, स्कूल कॉलेजेज में, बैंक्स में आप फॉर्मल कम्युनिकेशन का यूज करते हैं। Question number 37, when we greet our superiors, managers and boss we greet we greet them. जब हम अपने वरिष्ठों, प्रबंधकों और बॉस का अभिवादन करते हैं तो हम उनका अभिवादन करते हैं किस तरीके से, इनफॉर्मली अनौपचारिक रूप से, कैजुअली, फॉर्मली या इनडिफरेंटली। तो हम करते हैं फॉर्मली यानी औपचारिक तरीके से। 38 नंबर क्वेश्चन है, spoken communication is not only space but also. जो स्पोकन कम्युनिकेशन मतलब जो आप बोल के कोई चीज़ कम्युनिकेट कर रहे हैं वो केवल क्या नहीं है बट आल्सो साथ में और भी कुछ है। तो जो आप स्पोक कर रहे हैं, बोल रहे हैं, सबसे पहले वो क्या है, वर्बल कम्युनिकेशन है। क्या है, वर्बल कम्युनिकेशन, क्योंकि आप बोल रहे हैं, बट साथ साथ ही क्या है, नॉन वर्बल भी है। नॉन वर्बल क्यों है, क्योंकि आप जो बोल रहे हैं तो आपके हाव भाव, आपका आई कॉन्टैक्ट, आपका फेशियल एक्सप्रेशन, आपके हैंड मूवमेंट, आपका गेस्चर, सब कुछ जो है नोटिस होता है साथ में। तो ये क्या हो गया, spoken communication is not only verbal but also non verbal communication. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 39 है, what we communicate without words but with body language is our example is an example of. जिसे हम शब्दों के बिना लेकिन बॉडी लैंग्वेज से संप्रेषित करते हैं वह किसका उदाहरण है? वर्बल कम्युनिकेशन यानी मौखिक संवाद का, फॉर्मल कम्युनिकेशन यानी औपचारिक संचार का, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन अनौपचारिक संचार का, या नॉन वर्बल कम्युनिकेशन यानी अनकहे संचार का। तो इसे हम कहते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, जिसमें आप सिर्फ आपका body language, facial expression, hand movement या जो भी इससे अगर आप कोई चीज़ कह रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो उसे हम कहते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। 40 नंबर क्वेश्चन है, working with others to find a mutually agreeable agreeable solution is called. पारस्परिक रूप से सहमत समाधान खोजने के लिए दूसरों के साथ काम करना क्या कहलाता है? परसुएशन यानी प्रोत्साहन, कम्युनिकेशन संचार, नेगोशिएशन बातचीत या असर्शन यानी बल देकर कहना। तो उसे हम कहते हैं नेगोशिएशन। म्यूचुअली एग्रीएबल अगर सॉल्यूशन पे आप किसी से बात कर रहे हैं साथ में तो उसे हम कहते हैं नेगोशिएशन।
इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, communication within an organisation is space with superiors and can be space with friends and colleagues. अगर आप किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही हैं, वहीं पे आप काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे जो आप सुपीरियर्स के साथ करेंगे वो कैसा कम्युनिकेशन होगा, वो होगा आपका फॉर्मल। एंड जो फ्रेंड्स और कलीग के साथ करेंगे वो कैसा होगा, इनफॉर्मल। ठीक है, आप अपने बॉस से, अपने सर से बात करेंगे तो फॉर्मल तरीके से बात करेंगे, लेकिन वहीं आपके जो कलीग हैं, फ्रेंड हैं, उनसे आप इनफॉर्मल तरीके से बात कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 है, good morning, nice to meet you, how have you been are examples of. सुप्रभात, आपसे मिलकर अच्छा लगा, आप कैसे हैं या रह रहे हैं। ठीक है, ये किसके उदाहरण हैं? फॉर्मल ग्रीटिंग के यानी औपचारिक अभिवादन, इनफॉर्मल ग्रीटिंग यानी अनौपचारिक अभिवादन, सुपीरियर्स यानी वरिष्ठ अधिकारी या ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन। तो ये कैसा है? ये हैं फॉर्मल ग्रीटिंग्स। ठीक है, नेक्स्ट 43 है, writing emails, letters, memos, orders, filing, filling forms, minutes, contracts, proposals and quotations are example of work place communication. Email, पत्र, मेमो, ऑर्डर, फॉर्म भरना, कार्यवृत्त, अनुबंध, प्रस्ताव और कोटेशन, ये सब किस तरह के कार्य स्थल संचार के उदाहरण हैं? तो ये हैं आपके फॉर्मल। ठीक है, फॉर्मल वर्क प्लेस कम्युनिकेशंस होते हैं ये। आपको ये जो पीडीएफ मिलेगा nimi का, उसमें दिखेगा नॉन वर्बल, जबकि ये गलत बात है, ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन नहीं है, ये फॉर्मल वर्क प्लेस कम्युनिकेशन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, writing a leave letter is part of space communication. तो जो लीव लेटर आप लिखते हैं वो भी कैसा लेटर होता है? एक फॉर्मल कम्युनिकेशन होता है। कैसा होता है? फॉर्मल वर्क प्लेस कम्युनिकेशन रहता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45 है, please be inform that the annual staff meeting has been to be space on first of November. तो मीटिंग क्या होती है? शेड्यूल होती है। तो हैज़ बीन क्या होगा? या तो कंफर्म होगी, अगर पहले से बात हो रही तो यहाँ पे आएगा हैज़ बीन कंफर्म्ड। ठीक है, कंफर्म हो गई है, इसलिए यहाँ कंफर्म का ईडी आप साथ में जोड़ के इसका सेकेंड फॉर्म लिख रहे हैं। ठीक है, एंड टू बी अब यहाँ कब होगा? फर्स्ट ऑफ नवंबर, तो to be conducted on first November, यानी क्या हो गया right answer? Please be inform that the annual staff meeting has been confirmed to be conducted on the first of November. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, Reena has space to avail leave for two days to space. तो यहाँ पे आप देखेंगे avail leave for two days to space her cousin's wedding. तो क्या करेगी पहले तो यहाँ Reena has plan to avail, पहले वो प्लान करेगी लीव फॉर टू डेज। ठीक है, leave for two days to, अब कजिन की वेडिंग क्या है तो उसे अटेंड करना होगा, to attend her cousin's wedding she has. ठीक है, लीव लेटर क्या करना होगा? सुपरवाइजर को सबमिट करना होगा, शी हैज़ सबमिटेड, क्या आएगा? सबमिटेड। अब यहाँ देख लीजिए कहाँ पे है ये, रीना हैज़ Planned to avail for two days leave for two days to attend and submitted, ये आपका सही होगा, ठीक, यहाँ प्लान्ड आएगा। Reena has planned to avail leave for two days to attend her cousin's wedding, she has submitted the letter to the supervisor. देखिए ये हमने हिंदी में लिख दिया ना, लेकिन चूंकि ये इंग्लिश लिटरेसी के क्वेश्चन हैं तो इनके ऑप्शन आपको हिंदी में नहीं मिलेंगे, हमने सिर्फ यहाँ आपके समझने के लिए लिख दिया है, ये आपको सिर्फ इंग्लिश में मिलेगा, ठीक है। 47 नंबर है, imagine you have space A B C company as a craftsman. अब यू हैव क्या होगा, ज्वाइंड, आप ज्वाइन करते हैं कौन सी company, A B C company as a craftsman. An email, अब राइट, राइट एन ईमेल मतलब आपको एक ईमेल लिखना है to be sent to your supervisor. क्या लिखेंगे आप यहाँ पे, imagine you have joined A B C company as a craftsman, write an email to be sent to your supervisor. Right answer क्या हो गया, ऑप्शन डी। 48 नंबर क्वेश्चन है, space the role of the supervisor to instruction to the craftsman on safety in the work place. पर्यवेक्षक की भूमिका कारीगर को कार्यस्थल में सुरक्षा के निर्देश देना। अब यहाँ पे क्या आएगा, प्ले द रोल, आपको एक रोल प्ले करना है किसका, सुपरवाइजर का। टू क्या करना है, गिव इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शन देना है किसको, क्राफ्टमैन को, ऑन किस पे, safety in the work place पे। क्या आएगा, play the role of supervisor to give instruction to the craftsman on safety in the work place. 49 है, space a note to be space to the newly recruited craftsman about safety, write a note to be circulated. क्या आएगा, write a note to be circulated to the newly recruited craftsman about safety, ठीक है, ऑप्शन सी। अगला है 50 number question, space means the immediate surrounding to the place one lives in. Space का अर्थ है स्थान का, जो भी आप जहाँ रह रहे हैं आपके परिवेश में जो रहते हो उनका। यहाँ पे मीन्स द इमीडिएट सराउंडिंग, आप जहाँ रह रहे हैं उसके जस्ट आसपास की surrounding to the place one lives in, जहाँ आप रह रहे हैं, ठीक। वर्क प्लेस कहते हैं उसे, फैसिलिटीज़ कहते हैं, सिटी कहते हैं या नेबरहुड कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं नेबरहुड, ठीक है। Neighbourhood means the immediate surroundings to the place one lives in, ठीक है, अड़ोस पड़ोस जिसे हम कहते हैं। तो ये 50 क्वेश्चन है आपके Part - 2 के। इसके बाद हम लोग करेंगे 51 से 75, देन 76 से 100, इस तरह से पार्ट वाइज हम लोग करते जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली सारी अपडेट्स आपको रेगुलर बेसिस पे मिलती रहें। एंड हमारा टेलीग्राम चैनल है Tech Study ITI, आप वहाँ भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी हम सारी अपडेट आपके साथ शेयर करते रहते हैं। Thank you.